नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका चैनल पे। आज आप सबसे बात करना चाहूँगा एक खूंखार बीमारी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज मैं बात करना चाहूँगा diabetes यानी शक्कर की बीमारी के बारे में। तो आज हम देखेंगे कि क्या है ये बेसिक बीमारी, क्या इसके लक्षण हैं जो आपको पता होने चाहिए बीमारी पता होने के लिए, आ, क्या इसके कॉम्प्लिकेशंस हैं और क्या इसके इलाज के जो विकल्प हैं आपके पास ओवरऑल। तो यदि अभी तक आपने चैनल लाइक नहीं किया है तो मेरी, मेरा आग्रह है आपसे कि डॉक्टर अमन शर्मा यूट्यूब पे मेरा चैनल है, ज़रूर इसे लाइक करें। चाहे फेसबुक पे मेरा पेज है लाइफ सेवर्स 24/7, उसे लाइक करें, थोड़ा प्रोत्साहित करें। सबसे पहले बात करते हैं होती क्या है, क्या ये diabetes, क्यों हम इतना घबरा रहे हैं इससे। Diabetes बेसिकली एक मेटाबॉलिक प्रॉब्लम है, यानी कि शरीर में जो है शुगर के लेवल ज़्यादा बढ़ने लग जाते हैं, क्योंकि या तो इंसुलिन कम बन रहा होता है, नहीं बन रहा होता, या इंसुलिन के प्रति शरीर में एक रेजिस्टेंस पैदा हो जाता है, जिस कारण वह शुगर को जो है वो तोड़ नहीं पाता। ठीक है, अब सिंपल में अगर बोलें तो यूजुअली आपने देखा होगा कुछ बच्चों को भी diabetes होता है, तो उनको जो होता है वो इंसुलिन डिपेंडेंट diabetes होता है। शरीर में इंसुलिन की जो ग्रंथि होती है वो काम नहीं करती, इंसुलिन बनता ही नहीं, इसलिए उनको diabetes हो गया। किंतु एज एडवांस होने के साथ लोगों को जो है धीरे धीरे diabetes की प्रॉब्लम्स आती थर्टी फोर्टी क्रॉस करने के बाद। तो उसमें क्या होता है, शरीर में जो ग्लूकोज है उसको तोड़ने को इंसुलिन चाहिए, वो इंसुलिन कम बनने लगता है और जैसे मैंने पहले कहा कि इंसुलिन के प्रति शरीर में रेजिस्टेंस आ जाता है, जिस कारणवश वो शुगर को तोड़ नहीं पाता और हम बीमारी से ग्रसित हो जाते हैं। सो, बहुत ही सिंपल तरीका है पता करने के लिए कि क्या आपको diabetes है। इसके बहुत कुछ बेसिक लक्षण हैं जिसके बारे में मैं आपसे चर्चा करना चाहूँगा। तो आपको याद करने के अगर संदर्भ में देखें तो जैसा आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, पी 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 दिख रहा है, हम इसे थ्री पीज यूजुअली कहते हैं। पहला पी हो अगर आप देखें तो पॉलीयूरिया, दूसरा पी है पॉलीफेजिया और तीसरा पी है पॉलीडिप्सिया। साइंटिफिक लैंग्वेज, सिंपल भाषा में पॉलीयूरिया यानी अत्यधिक पेशाब का होना। देखिए, पेशाब हर कोई करता है, दिन में आठ दस बार आप जाते हैं, काफ़ी बार करते हैं, किंतु अत्यधिक पेशाब रात में होना, दिन में होना, मतलब बिना किसी प्रोवोकेटिंग फैक्टर के भी पेशाब ज़्यादा जा रहा है तो ये diabetes का संकेत हो सकता है। पॉलीफेजिया यानी बस खाते जाओ, भूख लगी है चौबीस घंटे, कभी भी खाने को दे दिया जाए बस खा ही लेता हूँ।
ये भी एक खतरनाक लक्षण है। और इसके अलावा पॉलीडिप्सिया, यानी अत्यधिक प्यास लगना बिना किसी प्रोवोकेटिंग फैक्टर, जैसे मैंने आपको कहा घर पे भी ऐसे सोफे पे बैठे हुए हैं प्यास लग रही है, कुछ चल फिर नहीं रहे, प्यास लग रही, प्यास लग रही, तो ये भी एक लक्षण हो सकता है इनिशियली Diabetes का। इसके अलावा भी कुछ लक्षण होते हैं, जैसे कि आप मेरे राइट साइड पे देख सकते हैं अपने स्क्रीन पे कि हमेशा जो है एक सुस्तपन रहना, टायर्ड रहना, मतलब रहना, ठीक है। इसके अलावा सडनली वजन लॉस हो गया। देखिए वजन लॉस बहुत सारी चीज़ों में हो सकता है, किंतु एकदम सडन यदि वजन लॉस हो रहा है तो कहीं ना कहीं हो सकता है ये Diabetes का लक्षण हो। इसके अलावा शरीर में यदि फोड़े हो गए, घाव हो गए हैं, अल्सर हो गए जो हील ही नहीं हो रहे, ठीक नहीं हो रहे, तो भी ये संकेत है Diabetes के होने का। सेक्सुअल प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। इसके अलावा आंखों के सामने धुंधलाहट आ सकता है, देखने में तकलीफ आ सकती है, क्योंकि कॉम्प्लिकेशंस में बताऊंगा आंखों में क्या क्या करता है ये। इसके अलावा जो तलवे होते हैं पाँव के, हाथ के, इसमें एक जलन, भारीपन, टिंगलिंग नमनेस जो हम कहते हैं वो वो होना। और अक्सर क्या होता है प्राइवेट पार्ट्स जो होते हैं मेल और फीमेल्स के, इसमें कैंडिडा नाम का एक फंगल इन्फेक्शन हो जाता है, सफ़ेद सफ़ेद रंग का कुछ जम जाता है, तो ये भी एक Diabetes का लक्षण हो सकता है। सो ये तो हो गए Diabetes के लक्षण के बारे में। आइए जानें इसके कॉम्प्लिकेशंस के बारे में। Diabetes ऐसा है कि एक स्पेसिफिक अंग को इन्वॉल्व करे ऐसा नहीं है, पूरा पूरा शरीर को ये खराब करता है। खास करके हमारे जो शरीर की रक्तवाहिका होती हैं, जो ब्लड वेसल्स होती हैं, इनको खराब करता है। इस कारणवश जो है हमें स्ट्रोक यानी लकवा, दिल का दौरा पड़ने का जो है काफ़ी ज़्यादा हाई रिस्क हो जाता है। दिल के दौरे के बारे में मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, डायबिटिक्स में खास करके दिल का दौरा जो है यूजुअली ऐसा नहीं होगा कि बहुत दर्द हो रहा, बहुत पसीना आ रहा, घबरा। यूजुअली साइलेंट एमआई बोलते हैं हम इसमें। पेन का जो परसेप्शन है वो कम हो चुका होता है नसें खराब होने की वजह से, और जो दिल का दौरा पड़ने की वजह से क्लासिकल सिम्टम्स जैसे जो होते हैं, मैंने अपने पहले वीडियो में ही बताया है, वो इसमें नहीं मिलने मिलते, पर ये कॉम्प्लिकेशन बढ़ाता है डेफिनेटली। इसके अलावा जो हमारी नब्स की बीमारी हो जाती, कई बार थक्का जम जाता है हमारी पेरिफेरल वेसल्स में, जिसके वजह से ऑपरेशन करना पड़ जाए या मतलब तकलीफ हो जाए, वो भी इसके कारण हो, हो सकता है। आंखों की यदि हम बात करें दोस्तों, तो आंखों के पर्दे को ये ख़राब कर सकता है, आंखों के जो हमारा आगे का हिस्सा है इसको ये ख़राब कर सकता है, जिस वजह से हमें मोतियाबिंद हो सकता है। और आंखों का ओवरऑल जो प्रेशर्स है उसे भी ये बढ़ा देता है, जिसे हम ग्लोकोमा कहते हैं। इसके अलावा आपने देखा होगा अक्सर Diabetes वालों को पाँव में घाव हो जाता है, वो भरता नहीं, बढ़ते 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 इतना हो जाता है कि पाँव ही काटना पड़ जाता है। जी हाँ, बहुत कॉमन है भारतवर्ष में। और आखिरी में जो सबसे खतरनाक इसके कॉम्प्लिकेशंस में से एक है कि गुर्दे जो हैं काम करना कम करना, गुर्दों को क्षतिग्रस्त करना और इवेंचुअली गुर्दे खत्म हो जाना, तो इसे हम डायबिटिक नेफ्रोपैथी कहते हैं। और यही कारण काफ़ी ज़्यादा कॉमन है हमारे देश में, जिस कारणवश आगे डायलिसिस वगैरह की और किडनी ट्रांसप्लांट तक बात चली जाती है।
ट्रीटमेंट के बारे में तो मैं बात करूँगा, ट्रीटमेंट से पहले मैं बताना चाहूँगा कैसे इसको डायग्नोस करें। लक्षण आपको बता दिए, यदि कोई लक्षण आपको लग रहा है, चाहे वो इनिशियल लक्षण हो, चाहे कॉम्प्लिकेशंस के लक्षण हो, यदि आपको ये दिख रहे हैं तो बहुत सिंपल है, आपको अपना शुगर जांच करना है। बेस्ट तरीका ऐसा होता है कि आप जो लैब्स हैं बाहर उसमें जाएं और खाली पेट सवेरे अपना एक जांच कराएं। रात में 12 बजे के आसपास यदि लास्ट आपने मील लिया है, कम से कम छः आठ घंटा एटलीस्ट गैप रखें। ओवरनाइट फास्टिंग हालांकि हम कहते हैं इसे, सो ओवरनाइट फास्टिंग भी रख सकते हैं तो और भी अच्छी बात है। तो चुप करके जाएं, थोड़ा सा खून निकलवाएं और देखें कि आपका फास्टिंग पेट में, खाली पेट में शुगर की लेवल कितनी है। इसके उपरांत कुछ खा के दो से ढाई घंटे में फिर से हम इसे टेस्ट करते हैं, जिसे हम पोस्ट प्रैंडियल शुगर्स कहते हैं। पोस्ट प्रैंडियल शुगर्स भी यदि बढ़े हुए हैं, डेफिनेटली संकेत है diabetes होने का। इसके अलावा अक्सर लोग जो हैं हाई फाई टेस्ट करा लेंगे किंतु पेशाब की जांच नहीं कराते। पेशाब की जांच बहुत ज़रूरी है दोस्तों। इसमें शुगर जा रहा है, कीटोन नाम का जो एक बॉडी में सब्सटेंस है वो जा रहा है, प्रोटीन कितना जा रहा है, खून जा रहा है, मवाद जा रहा है, क्या जा रहा है, ये सब जानना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। तो बेसिक खून का फास्टिंग और पोस्ट प्रैंडियल और एक यूरिन का बेसिक जांच है। इसके अलावा बहुत सारे जांच हैं। क्यों? क्योंकि जैसे मैंने कॉम्प्लिकेशंस बताया, मल्टीपल लंग्स है, मल्टीपल कॉम्प्लिकेशंस है, उसके अनुसार एक कंप्लीट हेल्थ चेकअप करा लें तो बेहतर रहता है। आ, कुछ लोग H B A one C करके जांच होती है, इसके पीछे एकदम बुराए होते हैं। जी हाँ, अच्छा जांच है, पर इसका ये मतलब नहीं कि आप हर महीने रैंडमली करा रहे हैं। संकेत है नहीं है कोई फर्क नहीं, संकेत है डेफिनेटली कराइए, नहीं तो जैसा मैंने कहा आपको हर छः महीने में अपने शुगर्स और यूरिन का जांच कराते रहिए, दैट्स मोर देन इनफ, है ना। H B A one C खुद से कराने की आवश्यकता नहीं है दोस्तों, प्रेफरेबली किसी डॉक्टर को दिखा के ही उसका you know प्रयोग करें तो बेटर है। तो अब चलिए, पता चल गया कि शुगर बढ़े आ रहे हैं, क्या करें, घबरा रहे हैं, दिमाग इधर उधर दौड़ रहा है कि क्या हो गया क्या हो गया। देखिए, इस मामले में बहुत सारा ना नेट पे और बहुत सारे लोग गुरु बने हुए हैं कि diabetes ठीक करने। देखिए, मैं एलोपैथी डॉक्टर हूँ, है ना, मैं किसी दूसरे फील्ड की यहाँ पे आलोचना नहीं कर रहा, बट मैं उन्हें फॉलो भी करने नहीं कह रहा, ठीक है। सो बहुत सारे विकल्प हैं मार्केट्स में, चाहे वो आप ऑल्टरनेट थेरेपीज ले लीजिए और मेडिकेशंस ले लीजिए, प्रोडक्ट्स ले लीजिए, मैं उन पे नहीं जाऊंगा। जो साइंटिफिकली प्रूवन इलाज हैं मैं उनके बारे में बात करूंगा। तो सबसे पहला है उसमें diet and exercise, lifestyle modification की बहुत ज़रूरत है। डाइट यदि बहुत स्टार्ची, बहुत मीठा खा रहे हैं उसको अवॉइड करने की ज़रूरत है। डाइट यदि बहुत लंबे समय में एकदम बहुत सारा ले रहे हैं, ऐसा भी नहीं, थोड़ा थोड़े फ्रैक्शंस में थोड़ा थोड़ा डाइट लें।
एज के अकॉर्डिंग उसे मॉडिफाई करें, थोड़ा सा ब्रिस्क वॉक करें, तीस मिनट के आसपास वॉक करें और जो हमारा सेडेंट्री लाइफस्टाइल है इसको कहीं ना कहीं चेंज करें, इससे काफ़ी लोग को इसमें बेनिफिट हो जाता है। डाइट मॉडिफिकेशन से ही कई लोग का diabetes कंट्रोल हो जाता है। किंतु यदि ये काम नहीं कर रहा तो इसके उपरांत हम कुछ गोलियाँ देते हैं, खास करके मेटफॉर्मिन नाम की हमारी गोली है एक देश में, बहुत सस्ती है, काफ़ी कारगर है बिल्कुल, इसलिए हम इसे देते हैं। अफोर्डेबिलिटी इशू नहीं है तो आजकल नई जनरेशन की मेडिकेशंस आ गई जो काफ़ी ज़्यादा पोटेंट है, थोड़ी एक्सपेंसिव आती हैं बट स्टिल जान है तो जहान है वाला सीन है। और अगर ये फेल हो जाता है तो फिर हम इंसुलिन पे जाते हैं। इंसुलिन का नाम सुनते ही लोगों का हाथ पांव फूल जाता है, बिल्कुल सही, ऐसा होना नहीं चाहिए। देखिए इंसुलिन बेसिकली क्या है, हार्मोन है। हार्मोन अब शरीर में नहीं बन रहा तो कहीं ना कहीं से लेना पड़ेगा, है ना। तो उसी भांति इंसुलिन जो आजकल के नए इंसुलिन है, बहुत ही सोफिस्टिकेटेड इंसुलिन हैं और लगाने के लिए इतना मोटा आपको कोई सुई नहीं घुसेड़ना पड़ता कहीं पे, सिंपल से पेन आते हैं, पेन को ऊपर एक मीटर रहता है कि कितना यूनिट आपने इंसुलिन लेना है। यूजुअली पेट वगैरह में हम इसे सीधा लगाते हैं, पतली बारीक सुई से, बहुत कम दर्द, बहुत कम कॉम्प्लिकेशंस और बहुत अच्छा रिजल्ट। ठीक है, तो इंसुलिन से घबराए नहीं। मैं एक वीडियो और बनाऊंगा सिर्फ इंसुलिन के ऊपर आने वाले समय में। तो ये रहा बेसिक एक ट्रीटमेंट प्लान। सो आज का मेरा टेक होम मैसेज आप सबके लिए ये दोस्तों, यदि आपको अत्यधिक भूख, अत्यधिक प्यास, अत्यधिक पेशाब ठीक लग रही है, ये वार्निंग साइंस हो सकते हैं diabetes के, तो इसे जांच कराएं और एक एनुअल हेल्थ पैकेज वगैरह कुछ तो भी ले लें, कराइए, फिजिशियन से एक फॉलो अप रखिए, तो डेफिनेटली ये जो महामारी है इसे हम कंट्रोल कर सकते हैं, इसके कॉम्प्लिकेशंस को हम कंट्रोल कर सकते हैं। सो आइए मिल के लड़ें diabetes इस महामारी से और diabetes के जो कॉम्प्लिकेशंस हैं उसे कम करने में ज़रूर एक दूसरे का हाथ बटाएं। सो वो मैं आशा करता हूँ चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो इसी से अलविदा लेता हूँ। ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा channel doctor Aman Sharma YouTube पे। Thank you so much. जय हिंद।